जैहें साथियो बेलकम टू सेल्फ स्टड़ी किलासेश वे सुमिजेन यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है तो आज हम परियावरण पेड़ागोजी से सम्मंदेत प्रस्णों पर अध्यन करेंगे यह बहुत ही महत्पूर्ण प्रस्ण है आपसे निविदन करूँगा कि आप हमारी लाइफ सेशन लाइफ किलासों से जरूर जड़े लो पहर धाई बज़े आपकी होती है पेड़ागोजी की किलास सामको साड़े च्छे बज़े होती है परियावरण अध्यन की किलास साथ बच के पंदरा मिनिट पर सामको होती है बालबिकास रात में दस बच के दस मिनिट पर हिंदी भासा की किलास होती है तो उन किलासों से अवस्य जड़ना है और आज का हमारा जो पहला प्रस्ण है कि परियावरण अध्यन का उद्देश से है तो अध्यन का उद्देश से क्या होता है तो परियावरन अध्यन का जो उद्देश से होता है साथियो वो इस्थानिये परियावरन परियावरनी मुद्यों के पिर्ती समझ उत्पन करना ये भी होता है परियावरनी मुद्यों के पिर्ती समझ उत्पन करना ये भी होता है परियावरन के पिर्ती सकारात परिश्थितियों में अंकुरण का प्रियास करता है केवल एक केवल हवा में दूसरा हवा और पानी में तीसरा पानी में पूरी तरह डुबा कर हैना बालक प्राप्त परिणामों को अपनी कापियों में अंकित करते हैं बेसलेशन करते हैं और निसकरसित करते हैं कि कि अब लोकन भी कर रहे हैं, बरगी करन भी कर रहे हैं, उन्नती कर रहे हैं, तारक एकता से नहीं हो रहा, यहनि कि बिकलप नमबर यहाँ पर D आपका सही होगा, अंगला question ए EBS एकी करन है, तो EBS एकी करन क्या है, तब आपका सही उत्तर हो जाएगा, वह हो जाएगा परियावन अध्यन का घटक नहीं है तो घटक नहीं है बताना है तब मानाव है जल मंडल भी है बायू मंडल भी है ये स्वार मंडल जो है ये आपका सही होगा ये परियावन का घटक नहीं माना जाता डी नम्मर आपका यहां पर सही होगा ठीक है अंगला कोस्चन देख लेत नेशनल लेबल पर NCERT करती है, स्टेट लेबल पर बहार राज में SCERT, ठीक है, C नमबर अंगला कोस्चन है, बहार राज में कक्छा 5 तक परियावरण अध्यन कैसा बेसा है तो यह समनबत बेसा है बहार में, ठीक है, समनबत यहनी की C नमबर सही होगा परियावरण अध्यन की कक्छा होनी चाहिए, तो परियावरण की जो कक्छा होनी चाहिए दोस्तों, वो होनी चाहिए गतीब धी आधारत यानि कि जो बेकल्प नमबर एक है, बिलकुल यहाँ पर सही हो जाएगी, ठीक है अंगला है, बच्चों में सामाजिक भावना का बेकास करने के लिए, निर्वे से कौन सा प्रियास सरबोत्तम है, प्रशने करमांक 8 का, और 8 का आपका उत्र होगा सी, बच्चों को स्वस्त इस परदा के लिए तयार करना, और सी नमबर यहाँ पर आपका बिलकुल सही होगा, ठीक है प्रयावन दिन की कक्चा में बच्चों के अनिभवों को महत्तों देना चाहिए, क्योंकि क्यों महत्तो देना चाहिए तब आपका उत्तर क्या हो जाएगा परियावन अद्यन के अक्षा में बच्चों के अनुभवों को महत्तो देना चाहिए क्योंकि बेसाय को बच्चों के अनुभवों से जोड़ने पर सीखने की पिरकिरिया को बड़ाबा मिलता है यानि कि जो ब वाइव भी कारकव आते हैं। यानि कि सभी आते हैं प्राकृतिक पर्यावलन की अंत्रrekत। यहां पर साही हो जाएगा。 अंगला कोच्चन प्राकरतिक इवं सामाजिक संस्कृतिक पर्यावलन की बीच अंत्यक्रिया का उधारन है। तो अंतकरिया का उधारन क्या है अंतकरिया का उधारन बनों की कटाई भी है निर्मान कार भी है सिकार भी है एनिक यो प्रोक तो सभी यहाँ पर आपका राइट अंसर होगा अंगला क्वेस्चन है बच्चे को समाजीकरन का पहला पार्ट कहां से प्राप्त होता है तो समाज नहीं है तब उत्तर बताना है प्रश्ण किरमांग 14 का तो आपका यहां पर देखो परियावन सिक्षा जीवन परियंत सिक्षा पराली नहीं है तो यह सिद्दान्त नहीं है परियावन सिक्षा तो यह जीवन परियंत सिक्षा पराली मानी जाती है तो बी नम्मर यहां पर तथा सामूदा एक प्रयास होने चाहिए बिलकुर शाहिए प्रयावन सिक्षन का प्रयावन की सुरक्षा एबं सरक्षन एप्रम को देश माना जाता है परयावन सिक्षा का ए नमर आपका यहाँ पर सही होगा निम्लिकित में से कौन सा बेकल्प परियावना दिन की बिसे बस तुमें सम्मलित नहीं किया जाता तो कौन सा नहीं किया जाता तो आपको पता है कि राजनेतिक संरक्षन यह नहीं किया जाता है बन सर लक्षन जल सर लक्षन यह सभी किये जाते जब कि भी नहीं किया जाता अंगला कोस्चन देखो IEP का पूर्ण रूप है तो क्या है IEP का पूर्ण रूप होता है दोस्तों International Environmental Education Program IEP का पूर्ण रूप होता है याद कर लिना ऐसे कोस्चन कई बार पूछे जाते हैं ठीक है परियावरन दिन की पाठ पुस्तक में पहेलियां सामिल करने का निमलिकित में से कौन सा उद्देश से नहीं है बताना है तो नहीं है कौन सा नहीं है तब आपका बिलकुँ सही आंसर होगा बच्चों के मस्तिस्क को भ्रमित करना और इस भ्रम का आनंद उठाए देना ये जो है पाठ पुस्तक में पहेलियां सामिल करने का उद्देश से नहीं है ये नम्मर आपका यहां पर सही हो जाएगा ठीक है ये नम्मर का अंगला देख लो निमलकित में से कौन सा प्रात्मिक विद्याले में परियावन अध्यन पढाने का उद्देश से निरूपत है तो उद्देश जो निरूपत है वो क्या है बी विद्याले में बच्चों के अनुभवों को बाहरी दुनिया से जोड़ना ये उद्देश निरूपत होता है परियावन प्रात्मिक विद्यले में परियावन अध्यन को पढाने का तो बी नम्मर यहाँ पर आपका राइट अंसर होगा निमले कितने कथनों में ऐसे कौन सा प्रात्मे कि स्तर पर परियावरन दिन पराने का उद्देश से नहीं है प्रात्मे कि स्तर पर बताना है तब आपका उत्तर क्या होगा बच्चों पर आकलन के लिए सब्दावली और परिवासाओं का बोज डालना ये नहीं है ये नम्मर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा ठीक है प्रात में किस तर पर परियावन दिन का उद्देश से नहीं है बताना है तो ये नम्मर यहाँ पर सही होगा जीवन और सरुप परियावन से सरुकार रखने वाले मुल्यों को आत्मग्यान करना ये है प्राकरते को असामजिक बातरो में लगानता था बेवहरे करियाई करवाना जो संग्यान अत्मक और मनस्च अत्मक कोंसलों की विकास में सही बिल्कुल ये भी सही है तो ये नम्मर आपका यहाँ पर सही हो जागा ठीक है देख लेते हैं अंगला जो अपना अंगला फैठ है उसके बारे नहीं यहाँ पर देखो राष्टिय पार्चरिया की रूप रेखा 2005 प्राथ में किस तर पर पर प्रयावन अध्यन सिक्ष्ण का मुक को देश होना चाहिए तो क्या होने चाहिए 21 का आंसर बताना है स्वतंत रूप से प्रियोग करने की कुसलता आरजित करना है ना या फिर विसा अधरवु सिद्धानतों को इसमण करना तो आपका उत्तर हो जाएगा कक्चा कक्ची अधियम को विद्याला के बाहर के जीवन से जोड़ना यह जो है राष्टिय पार्चरिया 2005 प्रात्मे किस तर पर पर परयावन अध्यन सिक्ष्ण का प्रमो को देश होना चाहिए यानि पार्चरिया के जो अनुरूप नहीं है तो वो नहीं है आपका उसे काम की दुनिया में प्रिवेश के लिए सिक्षारतियों को ग्यान एवं कोंसल से लेस करना चाहिए तो बी नम्मर आपका यहाँ पर नहीं है यह ना पार्चरिया की आवसकता के अनुरूप नहीं है बी नम्मर आपका यहां पर सही होगा अंगला क्वेश्चन ने परियावरण की परिभासा क्या है तो ए बायोटेक एवं बायोटेक गटक समुद्र तल के नीचे प्रत्वी परवस्तु हैं चीजें जो हमको गेड़ती हैं या पर प्रोक्त में से कोई नहीं तब आपका राइट हो जाएगा विकल्प नम्मर एव आईवायोटेक आईनि की जयबव कर अजयब घटक एक नमबर आपका सही होगा ठीक है आपको पता है कि प्रियावरण जयबव कर अजयबवक होरो जयबवोष्चन से मिलता है तो ए नम्मर आपका यहां पर सही होगा प्रात्मे किस्तर पर EBS की पढ़ाई का एक प्रमो को देश है तो क्या है तो प्रात्मे किस्तर पर बताना है तब आपका right answer होगा कक्छा की पढ़ाई को सिक्चार्ती की बिध्यालाई की बाहर से बाहर की जीवन से समंदित करने में सहायता करना ये प्रात्मे किस्तर पर EBS की पढ़ाई का प्रमो को देश सी नमबर माना जाता है तब अगला कॉस्चन है प्रात्मे किस्तर की अच्छी EBS पार्चरिया में होना चाहिए तब क्या होने चाहिए प्रात्मे किस्तर की अच्छी EBS पार्चरिया में होना चाहिए तो अपने आसपास को खोजने की अउसर प्रिदान करना बी नममर यहाँ पर सही हो जग है ठीक है अंगला कॉस्चन देख लो EBS संचेपण खालीस्तान अर्थ प्रियुक्त होता है तो किस में प्रियुक्त होता है EBS संचेपण और जो EBS संचेपण है किसका संचेपन है environmental studies है ना डी नमर यहाँ पर आपका सही होगा निमने वैसे कौन सा प्रात में किस तर पर परियावरन अध्यन के सिक्षन का उद्देश से नहीं है बताना है तो कक्चा कक्च में होने वाले अधिकम को विद्या लएके बाहर दुनिया के साथ जोड़ना ये तो है और भी देख लेते हैं विकल्प ये और भी विकल्प हैं आपके सामने तो आपका राइट जो आंसर होगा वो क्या होगा कि बच्चों को परिशन पूछने के लिए आवस्थ परियरित करना चाहिए है ना ये भी है है ना बच्चों को अपने निकटतम परिवेश से परिचय प्राप्त करने के लिए अवस्थ परियरित करना चाहिए ये भी है जबकि नहीं है तो बो नहीं है सिक्चा कक्चा कक्च में कड़े ये अनुसासन को सुनिश्चित करे ये भी नम्मर आपका बिलकुल यहां पर सही होगा प्राप्त में के कक्चाओं में परियावन अध्यन पढ़ाने के लिए निम्ले में से कौनसा उद्देश से सम्मंदेत नहीं है तो कौनसा नहीं है प्रशन किरमान के 28 और 28 का आपका बिज्ञानों के आधारवूत प्रत्यों और सिद्दानतों को रटकर याद कर लेना ये जो है ये प्राप्त में कक्चाओं में परियावन अध्यन पढ़ाने के जो है उद्देश नहीं है तो ये नम्मर आपका सही होगा अंगला कोस्चन साथ ये उप्रात में किस तर पर परियावन अध्यन की पाठ कोस्तक में निमलेकित में से कौन सी बिसेस्ता नहीं होनी चाहिए तो नहीं होनी चाहिए तो कौन सी नहीं होनी चाहिए परिभासा और अमूर्त अब्धारणाओं की ब्याक्या करने पर अधिक ध्यान केंद्रित करती है तो A C नम्मर आपका यहाँ पर A नहीं होनी चाहिए ठीक है A C नम्मर आपका सही हो जाएगा अपने परियावन की स्वक्षता और सुद्धता का मुल्यांकन करना प्रमोक उद्देश है तो काई का उद्देश है? A मुल्यांकन करना स्वक्षता और सुद्धता का मुल्यांकन करने भावनात मक्षेतर का उद्देश B नम्मर आपका यहाँ पर सही होगा राश्टिय पाठचरिया की रूप्रे का 2005 के अनुसार परियावन अध्यन को किस कक्षा समोह में स्थान दिया गया है तो किस कक्षा समोह में दिया गया है तीसरी से पाँच भी कक्षा बी नम्मर यहां पर आपका सही होगा अंगला क्षा ने परियावन अध्यन की पाठक्रम जिसे 6 उपविसियों चतरदिक निर्मित किया गया है में पौधे और पसू को जानबूच कर परिवार और मित्र उपविसाई की अंतरगस सम्मिलित किया गया इसके लिए निमलकित में से एक कारण को छोड़कर से सभी कौन सा है तब आपको बताना है प्रशन करवांग 32 और 32 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो बताना है बिकल्ब को आपको पढ़ना है और आपका जो उत्तर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा प्रशन करवांग 32 का उत्तर होगा C, C यानि कि यहाँ पर देखो C नम्मर आपक प्रिख कर्ति है बच्चै डुनिया के बारे में अपनी समझ का सिर्जन करती है इस कतन का जो स्रे हैं वो किसे जाता है किसे जाता है पाउलाओ को को हल वर्क प्याजी या फिर स्कुनर्ब तब आपको पता होगा एक आथा इस प्याजी साब ने है ना और प्याजी साब ने संग्यानात्मक विकास का सिद्धान दिया और इन्होंने विकास आत्मक अवस्थाओं का जो बर्नन किया वो चार अवस्थाओं का बर्नन किया है ना तो इन अवस्थाओं को आपको पढ़न संकेत देने जिससे नया ग्यान सीखें ये सारे के सारे करेंगे लेकिन करेंगे नहीं तो वो नहीं करेंगे उन्हें सही उत्तर अच्छी तरह से समझे लेंगे डी नमबर आपका ये नहीं करेंगे, सीके, उन्हें खुद जो है अवसर डेंगे, तो आपका डी नमबर यहां पर सही होगा, बच्चों में पिरती दिन डायरी लिखने, मौसम दर्ज करने, ये बम, उससे सम्मान्दित प्रस्चने पूछने पर बच्चों में किस कौंसल का वेकास होता है, तो कौनसे कौंसल का वेकास होता है, तब आपका उत्तर होगा क्या, संप्रेशन कौंसल, ये जो बेकलप नमबर आपका सी है, वो यहां पर सही हो जाएगा, निवन वैसे कौनसा नियम, अधियम के प्रयास वा तुर्टी सिद्दान से संबंदित नहीं है, तो आपने पड़ाओं का ततपड़ता का नियम दिया है, थांडा एक साब ने प्रभाव का भी दिया है, अब्यास का दिया है, लेकिन पुनर बलन ये नहीं है, तो ये नमबर आपका यहां पर सही हो जाएगा, निवन वैसे कौनसी बैसे इसता अच्छे सेक्षन की नहीं ह तो अच्छे सेक्षन की देखो, अच्छा सेक्षन की रिया आधारत होता है, बिल्कुर सही है, अच्छा सेक्षन मूल आधारत होता है, ये आपका नहीं है, अच्छा सेक्षन सुवस्तितने स्चे तो देश युक्त होता है, ये भी सही है, तो C नमबर आपका यहां पर सही होगा अंगला क्वेस्चन देख लो परियावन अध्यन के सिक्षक की रूप में चड़िया घर की भिर्मन का आयोजन करने का मुख उद्देश होना चाहिए तो क्या होनी चाहिए तब आपका राइट अंसर क्या हो जाएगा विकल्प नम्मर डी यहीं कि सिक्षार्तियों को स कामिल किया गया है इसका उद्देश से क्या है इसका उद्देश बताना है 53 का आपका राइट जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा इसका उद्देश से प्रत्यक्ष एबम हस्त पराकनुगा उपलब्द कराना एनि कि जो बी नम्मर है वो सह को बढ़ावा देना किसको बढ़ावा देना तो आपका उत्तर होगा क्या ज्यान का सह संबंद एवं इस्थान आंत्रन को बढ़ावा देना सी नम्मर आपका यहाँ पर सही होगा अंगला है परियावन दिन के सिक्षकों को क्या करना चाहिए बच्चों के दस्टीकों को स्व सीमा प्रत्यक पार्ट को रटकर तुरंत सीख लेती है जबकि लीना, चर्चा एबं ब्रेन स्टार्मिंग, मस्तिस्थ कुद्योलन के बाद प्रत्यक पार्ट को समझती है, यह है कालिस्तान के विकासात्मक सिद्दान्द की और संकित करता है, तो किसके विकासात्मक संकित करत है आपका उत्र होगा डी बैक्तिक बिन्यताओं की विकास आत्मक सिद्धान्थ की और डी नम्मर आपके यहां पर सही होगा है ना यह चीज़ याद रखनी है तब आपका अंगला क्वेश्चन इविएस की कक्छा में जल का पड़ाते समय अंजली ने अपनी कक्छा में जल क का राइट आंसर क्या हो जाएगा अधिग्यम की पिरकिरिया में बिद्ध्यार्तियों का सक्रिये भाग लेना सुनेश्चित करना सी नम्मर यहां पर आपका सही होगा अंगला क्वेश्चन देगो परात में किस तर की ईबी एस पार्ट पुस्तकों में कभी ताया और कहानि करना यहां पर आपका राइट आंसर होगा ठीक है अंगला क्वेश्चन देख लो अंगला क्वेश्चन है यदि एक महीने के लिए बिजली ना हो तो हमारा जीवन किस प्रकार प्रभावित होगा इस प्रशन को पूशने का उद्देश से क्या है उद्देश से बताना है त चिंतन पर कौशनों का विकास करना यानि कि C नमबर एस प्रशन को पूशने का उद्देश होगा C नमबर ठीक है अंगला देख लो अंगला यहां पर जो दिया है रस्मी को ऐसे काया जाता है कि प्रशन पत्र बनाते समय निम्न चरणों क्रम में नहीं का पालन करें तो कौ कौन से चरणों का हमें पालन करना चाहिए तब आपका विकल्प नमबर जो है B सही होगा यहां पर B यानि कि सबसे पहले रूपरे का डेजाइन तयार करो फिर उसके पहले बिलू प्रिंट ने तयार करना ठीक है फिर प्रशन लिखना फिर प्रशन पत्र का संपादन करना तो यह आपके हो जाएंगे ठीक है इस प्रकार से अंगला देखो निम्न में से कौन सा पर्यावन की कक्छा में रूपात्मक आकलन का समुचितकार नहीं है तो रूपात्मक आकलन का समुचितकार कौन सा नहीं है तो अब आपका अंसर हो जाएगा क्या जल प्रदूशन की ह पक्षी प्रक्रण पढ़ाते समय नलनी नीची दीगे पद्धतियों का प्रियोग करती है तो पक्षियों प्राधारत ब्रत्य चित्र देखाना विविन पक्षियों की तस्वीरें बाले चाट का प्रियोग करना और संचेव में उनका वर्णन करना सिक्षार्तियों को नजद नमर यहां पर सही हो जाएगा आपका अंगला देखलो राश्टी पार्ट चरिया रूप रेखा या नसी एफ 2005 ने कक्छा एक और तीन के लिए परियावन अध्यन के किसी पार्ट करम या पार्ट पुस्तुकों की संस्तुती नहीं की इसके लिए सबसे उप्युक्त कारण क्य है तो इसके लिए सबसे उप्युक्त जो कारण है वो संदर्वियुक्त अधिगम परिवेस प्रदान करना यानि की डी नमर आपका सही होगा डी नमर ठीक है प्राथ में कक्छा में परियावन अध्यन के लिए निम्लेकित सभी सामान नुपागमों का अनुपलन किया जाना एक केवल इसे छोड़कर किसे छोड़कर तो आपका राइट अंसर होगा किसे छोड़कर केवल बी को छोड़कर केवल डी को छोड़कर अमूर्थ से मूर्थ प्राथ में कक्छा में परियावन अध्यन के लिए निम्लेकित सभी सामान और पागमों का अनुपालन किया जान में पढ़ाने से पहले आपकी सबसे पहली प्रात्मिक्ता होगी तो क्या होगी तो आपकी सबसे पहली जो प्रात्मिक्ता होगी वो होगी सिक्छार्तियों को समास सांस्कृतिक प्रोफाइल विवरन तयार करना यानि कि C नम्मर आपके यहां पर सही होगा यह आपकी जो है प ठीक है अंगला question है परयाव औधिन की अदियम का सिद्धान्त कौन सा है परयाव औधिन का बताना है तो आवसकता का सिद्धान्त है औपयोगित्स का भी है जीवन से सम्मेदित होने का इन्य की उप्रयोगति सभी आपका राइट आंसर यहां पर हो जाएगा शिक्चक की सबसे बहुमूल निधी है तो क्या है बहुमूल निधी बताना है तो ए है छात्रों का विस्वास यानि की D नम्मर आपका शिक्चक की सबसे बहुमूल निधी मानी जाती है D नम्मर अंगला question है परिकल्पना को बार बार परिक्षन करने से गलत नहीं पाया जाता तो बहे है एक सिद्धान्त कानून मूल चंकल्पना या खोज तो बहे एक सिद्धान्त होता है यह नम्मर यहाँ पर आपका right होगा परियावन अध्यन के सिक्षन है तो नियुद्वय से कौनसा उद्धेस आवसक नहीं है तो कौनसा उद्धेस नहीं है परियावन सिक्षन के लिए विज्ञान के आधारवूत प्रत्यों उसे द्धान्तों को रट कर याद कर लिना यह आवसक नहीं है परियावन सिक्षन के ल D नम्मर का, समुदा एक महत्पूर्ण सिक्षण और अधिगम संसादन है, क्योंकि ये वास्तिवत परिस्तिती में सीखने का उसर प्रदान करता है, और D नम्मर यहां पर आपका सही होगा, D नम्मर, ठीक है, 73 का D, अंगला है परियावन अध्यन में सिक्षक के द्वारा बच को स्वयम के आखलन के लिए औसर देना चाहिए, स्वाह आखलन है, तो एक क्या है, सीकने के लिए समान आखलन, एक स्वाह आखलन है, C नम्मर आपका सही होगा, नेक्स्ट है, खालिस्तान को विग्ज्ञान सिक्षण को अधेक इस्ता इख साइब नाने की कुंजी माना जा यह नम्मर आपका सही हो जागा नहीं वैसे कौन सी परिगटना कक्छा में प्रदर्शित नहीं की जा सकती तो कौन सी नहीं की जा सकती कोहरा निर्मान सी नम्मर यह नहीं की आ जा सकती कक्छा में प्रदर्शित नहीं की जा सकती सी नम्मर आपका बिलकुर सही है बांकि आपक बा है ना क्रमसा है क्या होंगे सबी बताएंगे मिस्त्रन चुम्बक जल यह आ है निस्पंदन जल निस्पंदन नमक का जल बा है तो यह क्या होंगे विकल्प है आपके लोहे की कीलें एबं बालू लोहे की कीलें एबं चीनी लकड़ी के टुकड़ें एबं बालू या फ्रे एक नमबर ठीक है है ना मिस्त्रन एनिकी जो है मिस्त्रन चुम्बक और जल इन से क्या बनेगा लोहे की केले बन जाएंगी है ना और निस्पंदन नमक का जल यह जल यह जो है बालू का निर्माण करेंगी यहां पर मिस्त्रन की अवयोगों को पिर्थक करने के लिए प्रियो बिक्सित की जा सकती है बैंक पोस्ट का आपस भिर्मार करवा कर बिल्कुल शाहिए मूल लिजे अभी अमूर्त धाला को धारनों द्वारा बेक्त करके तब आपका उत्तर हो जाएगा बिकलप नम्मर डी अर्थसास की मूल अब धालां की समझ बिक्सित की जा सकती है डी यान की बिकलप नम्मर डी जो है आपका यहां पर सही हो जाएगा अंगले कोस्टिन की और बढ़ते हैं अंगला जो अपना कोस्टिन है सातियो वह सामाजी बिज्ञान के संदर में परियावन अध्यन पढ़ाने का निमलकित में से कौनसा उद्देश नहीं है तो कौनसा सिक्षार्थियों को बिद्दमान बिचारों और अब्यासों का प्रश्ण करने की योग बनाना बिलकुल चाही है इसे बच्चों को समाज के एक जिम्मेदार सदस्की रूप में बढ़ने की योग बनाना बिलकुल चाही है तो यह नम्मर आपका यहां पर सही होगा अंगल है तो कौन सा सरवादे को प्योक्त है तब आपका उत्तर होगा सिक्षार्थियों के लिए सिर्जनात्मक माध्यम उपलद करवाना डी नम्मर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा EBS कक्षा में सामाजे का समानताओं पर अधिक बल्द देने के लिए निवन मैं से कौन सा अधिक प्रभावी अधियम अनुभाव होगा तो कौन सा होगा प्रशने करवानक 82 और 82 का राइट आंसर क्या हो जाएगा बोग आपका डी विद्यारतियों से समू पर योजना का भार अपने उपर लेने के लिए कहना ये डी नम्मर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा अंगला है प्रात्मेक इस्तर के EBS को पाठ चरिया सुद्ध बिग्यान और सामाजिक बिग्यान की संकल्पना को समलेते करके विक्सित किया गया है एसा करने का मुख़ुद्देश से क्या है? एसा करने का मुख़ुद्देश होता है सिक्षारती को परियावन को संपूर धंग से देखने योग बनाना ए नम्मर साहिए आपका अंगला है बिज्ञान का एक सिक्षक छह चात्रों को तीन समूव में बाढ़ता है प्रतम सम्मूव के सदस आपस में कसकर आलेंगन कर रहे हैं दूसरे सम्मूव के सदस एक दूसरे के हाथ पकड़े हुए हैं तीसरे सम्मूव के सदस एक दूसरे से दूर खड़े हैं सिक्षक क्या पढ़ाना चाहता है तो वो पढ़ाना चाहता है ठोस, द्राव, गयस की प्रिकिरती, D नम्मर आपका सही हो जाएगा है, अंगला कॉस्चन देख लेते हैं, यदि ये कद्यापक आलू, चाउल, ब्रेड वा सक्कर की उधारणों का सहारा लेता है, तो वो पढ़ाना चाहता है, क्योंकि आलू, चा का किस छेतर में खोच के लिए प्रोसाहत करना चाहिए, तो वो करना चाहिए खोच के लिए लवोड भिद दल दल में, B नम्मर आपका यहां पर सही होगा, ठीके, मैंगलो पदार्तों की तलास है तू, तो B नम्मर, 87, निवन वैसे कौन सा प्रात में किस तर पर बिग्यान सेक्षन का बांचे तुद्देश से है, तो प्रात में बिग्यान सेक्षन का बांचे तुद्देश बताना है, तो बिग्यान की तत्तों और सिद्दान तो विन इसके अनुपरियों को जानना बिलकुल चाहिए, प्राकरतिक जिग्यासा सुअंदर परक की अनुभूती तत बिग्यान एबं प्रोद्योगी की मिस्रिजनात्मक्ता का पोस्टन बिल्कुल शाहिए इमांदारी सतनिस्टा और सहयोग की मूलियों को आत्मसाथ करना यानि की जो बिकल्प नमर आपका D है वो यहां पर सहय होगा अंगला क्वेस्टन है बिग्यान प्राकर्तिक विसाय का ब्यवस्तित ग्यान एबं धार्णाओं के मद्ध संबन्नों का तारके कद्यन है जिनमें एह विसाय ब्यक्तों होते हैं वो प्रुप्त विग्यान की परिवासा किस ने दी है तो वो दी है WC Dampier यानि की ए नमर आपक यहां पर सही होगा परियावरन अद्यन की अंतय विसाय प्रिकिर्टी परियावरन ये मुद्धों को खाली स्तान द्वारा संबोदित करती है तो किस के द्वारा करती है तो वो करती है दोस्तों बिग्यान सामाजिक बिग्यान परियावरन सिक्चा की विसाय बस्तू और प बच्चे अपने परिवेस को समग रूप में देखते हैं, यानि कि C नम्मर आपका यहां पर सही हो जाएगा, ठीक है, परियावन सिक्षन को बाल के अंदर बनाने हैं तो प्रभावसाली बिधी कौनसी है, तो कौनसा हो जाएगा, ब्रमन है, समुकार है, बागबानी है, यान नहीं है, तो समुदाय के अंदरेत, यह नम्मर नहीं है, सिक्षार्ती के अंदरेत, छात्र के अंदरेत, अध्यता के अंदरेत, यह सारे हैं, यह नहीं है, यानि कि यह नम्मर आपका सही होगा, परियावन सिक्षन की प्रभावसाली बिधी है, तो क्या है, प्रयोक साला ब के लिए कौन सी बिदी प्रवावसाली है तो प्राथ में किस तर की बात होती है तो कहानी बिदी प्रवावसाली होती क्योंकि बच्चे जो है कहानी पसंद जादा करते हैं ठीक है बच्चों के सीखने के तरीकों पर सबसे पहले अध्यन करने बाले व्यक्ती थे तो कौन थे जीन प्याजे और LM वाईगोस्ट की ए नम्मर आपका यहाँ पर सही होगा बच्चों की सीखने के तरीकों पर ए नम्मर ठीक है परियावन दिन की कक्छा में बिध्यार्तियों में खोज से सम्मंदित दक्षताओं का विकास करनी है तो एक सिक्छक निवन मैं से किसका जी है तब आपको उत्तर बताना है सामुहिक चर्चा की जो सम्मंदित सिक्ष्ण भी दी है तो बिचार गोस्टी यानि की दी नम्मर आपका यहाँ पर सही होगा अंगला क्वेश्चन है परियावन दिन की कक्छा में अब धाणाओं को इस्पष्ट करने के लिए कभिताओ और कहानियों का कथन परियोग करना इस्थानिये एवं बिस्तों इस्तर पर संसार की प्ष्ण को खोजने और कल्पना की योगता का विकास करने में मदद करता है यानि कि दी नम्मर आपका यहाँ पर बिलकुर सही हो जाएगा बच्चों को बिभिन परिकार के इंदनों से परिचित कराने के लिए सिक्षक कक्षा में कुछ इंदनों के नमूने देखा सकता है एक लगू फिल में देखाने के साथ खाना पकाने के लिए इस्तेमाल होने वाले संभावे तीन्धन के परकारों पर बच्चों के साथ चर्चा कर सकता है या फिर चार्ट पर इंदनों के चित्र प्रदर्सित कर सकता है तब आपका उत्तर जो हो जाएगा वो बी नम्मर हो जाएगा साथ यो कि एक लगू फिल में देखाने के साथ साथ के साथ खाना पकाने के लिए इस्तिमाल होने वाले संभावेत इनन प्रकारों बच्चों के साथ चर्चा कर सकता है तो बी नम्मर यहाँ पर सही होगा और यहाँ पर हमारे बहुत सारे जो प्रशने हैं परियावन पेड़ोगोजी के वो कबर होते हैं ठीक है अगर आपको कोई डाउट लगता है कोई भी क बच्चों के परेएं